एक ऐसी कहानी जो कभी किसी ने सुनी ना हो ऐसी ही कहानी खोजने के लिए वो इस गाउं में अकेला रह रहा था काश कुछ ऐसा मिल जाए जो इस दुनिया को हिला कर रख दे सारे गाउं को ये बात पता थी और फिर एक रात जैश दास के घर के दर्वाजी पर दस तक हो इस वक्त कौन आ सकता है जी आप नमस्ते बाबू मेरा नाम संतराम है मैं इस गाउं से गुजर रहा था जब ये जोर की बारिश होने लगी मेरे पास कोई गाड़ी या च्छाता भी नहीं है क्या मैं कुछ देर आपके घर पर रुख सकता हूँ हाँ हाँ आजाईए आप तो पूरी तरह भीग गए हैं कहीं ठंडना पकड़ ले आपको शुक्रिया बाबू आप बड़े दिलदार हैं कुछ देर बाद संतराम और जैश बाते करने लगे एह लगता है आप लेखक हैं हाँ तो क्या लिख रहे हैं आप क्या बताओं संतराम जी कोई अच्छी कहानी ही नहीं मिल रही ऐसे कैसे हो सकता है ये गाउं तो कहानियों का भंडार है तो आप ही बता दीजिए कोई जरूर जरूर पर एक शर्त है वो क्या मैं कहानी बिना रुकावट के सुनाना चाहता हूँ आप बीच में सवाल नहीं करेंगे और ना ही यहां से उतर कर कहीं जाएंगे मन्जूर है हाँ हाँ आखिर लेखक हूँ कहानियों की इस्जद करना मुझे आता है तो सुनिये फिर बड़ी भयानक कहानी है आशा करता हूँ आपका दिल मस्बूत हो इस गाउं में करीब तीस साल पहले एक अजीब हादसा होने लगा था बात उस सड़क की है जो इस गाउं से पहाड़ियों तक जाती है उन दिनों कई लोग जो इस सड़क से गुजरते वो लापता हो जाते गुमशुदा लोग मर्द होते और वो भी शादी शुदा जब करीब बीस मर्द इस तरह लापता हुए तब ये बात काउं के सरपंच की नजर में आई हमें लगता है ये किसी जानवर का काम है पर कोई जानवर सिर्फ हट्टे कट्टे मर्दों को क्यों ले जाएगा सरपंच जी मुझे लगता है कि ये किसी डापों की टोली का काम है शायद वो उन लोगों को अपने गिरों में शामिल करने के लिए उठा ले जाना चाह रही है हो सकता है भीमा, हमें पहरा देना होगा, तुम इस रास्ते का पहरा दो, ठीक है? जी सर पंच जी भीमा ने उस सड़क पर पहरा बढ़ा दिया, अगले दिन वो वहां से अकेला गुजर रहा था, तभी वो क्या है? बेहन जी, आप कौन है? इस तरह जंगल में अकेली क्या कर रही है? आपको यहां अकेली नहीं आना चाहिए, चलिए, हमारे साथ चलिए मेरा पती, वो मेरे साथ ही था, पता नहीं कहाँ चला गया यहां बहुत खत्रा है, पर हम आपके पती को ढूण लेंगे, किस तरफ गए हैं वो? आईए मेरे साथ यहां, यहां है आपके पती उसे छोड़ो, आप हो ना यह, यह आप क्या कर रही है, यह आप क्या कर रही है सिक्र मत करो, मैं आपको बहुत खुश रखोंगी हम, यह तो भीमा की तलवार और ढाल है शायद उन्हें कोई उठा ले गया है हे प्रभू, अब क्या होगा इस गाउं का? सरपंज ने फिर उस सणक को बंद करने का आधीश दिया सणक बंद हो गई और वहाँ वो हाथ से होने रुख गए इस तरह लेखक जैश दास संतराम की कहानी में बड़े मश्गूल थे पर उस वक्त खिड़की के बाहर अचानक से एक बहुत बड़े काले साय को देख कर जैश दास दंग रह गए उन्होंने कुछ कहना चाहा पर संतराम की शर्त को याद करके वो चुप रह गए अब तो आपको पता ही चल गया होगा कि वो औरत कोई साधारन औरत नहीं थी असल में वो औरत एक डायन थी और डायनों में भी वो सबसे ताकतवर थी और शैतानी ताकत से भरी हुई थी कहते हैं कि वो अपना रूप भी बदल सकती थी कभी कभी वो एक बड़ी सी चड़िया बन जाती काफी बड़ी चड़िया जो एक घोड़े से भी बड़ी होती है और अपने तेज और मजबूत बंजों से वो पूरे के पूरे आदमी को उठा ले जाती है दूर पहारों पर उसका घर था जो एक घोसला था इस घोसले में वो और उसके चोटे चोटे बच्चे रहते थे उन आदमियों को वो वहां ले जाती और पूरा परिवार उस बेचारे आदमी को अपने चोट से नोच नोच कर खा जाता तो ये थी डायन की कहानी क्या ये तुम्हारी किताब के लिए ठीक है कहानी तो ठीक है पर पर वहां बाहर आपके पीछे वो काला साया तुमने ये नहीं पूछा कि मुझे ये सब पता कैसे चला कैसे कैसे पता चला आपको आप कौन है आओ बताता हूँ क्या करूँ अब सड़क भी बंद करती है और मेरे बच्चे भी बड़े हो गए है तो इस पापी पेट के लिए कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा ना मतलब तुम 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 हाँ मैंने कहा था ना कि डायन रूप बदल सकती है और वो उसका रूप ले लेती है जो उसके शिकार को सबसे ज्यादा देखना होता है तुम है तो यही देखना था ना कि कोई तुम्हारी कहानी सुनाने वाला तुम्हें मिल जाए तो कहो गैसी लगी कहानी और डायन के परिवार ने एक और शिकार बना लिया जैश दास ने एक अद्भुत कहानी तो सुनी पर वो उसे कभे लिख नहीं पाया अली का परिवार मुंबई में रहता था अली के पिता अब्दुल साओधी अरेबिया में काम करते थे आज वे जहास द्वारा साओधी अरेबिया जा रहे थे बाई बाई अब्बू बाई बाई बेटा अब सीधे चै महने बाद लोटूंगा उस राज जब अली और उसकी मा सो रहे थे तो अचानक अली का फोन बजा हेलो हाब्बू बेटा मैं यहाँ जहास पर हूँ यहाँ सब कुछ ठीक नहीं है यहाँ खूनी अली बेटा क्या हुआ बेटा? अम्मी अब्बू जिस जहास से साओधी अरेबिया जा रहे हैं वहाँ जरूर कुछ हुआ है अब्बू का फोन भी नहीं लग रहा मैं पुलिस के पास जा रहा हूँ बेटा जरा ध्यान से रात के दो बज रहे हैं अली पुलिस टेशन जाता है लेकिन वहाँ पुलिस वाले सो रहे थे सर मेरे पिता भी तीन घंटे पहले मुंबई से साओधी अरेबिया के लिए जहाँ से रावाना हुए थे सर आप सुन रहे हैं या नहीं सुबा ना मेरे पास भी टाइम नहीं है ये सोने का टाइम है सर मेरे पिता जी की जान खत्रे में है कहा ना जाओ यहां से वरना तुम्हें ही लॉक अप में बंद कर दूँगा पुलिस वाला अली की नहीं सुनता सुबह अली के पास एक फोन आता है उसे बताया जाता है कि उसके पिता ने जहाँ से समुद्रा में कूत कर आत्म हत्या कर ली अली दोबारा पुलिस स्टेशन जाकर अपने पिता की हत्या की रिपोर्ट लिखाता है तुम्हें कैसे पता कि तुम्हारे पिता ने आत्म हत्या नहीं की थी मेरी पिता जब यहां से गए थे तो बहुत खुश थे वो सुसाइट क्यों करेंगे मैं हत्या का केस दर्ज नहीं कर सकता क्योंकि उस जहास पर मौजूद बाकी सभी लोग सुरक्षित हैं और वहां ऐसी कोई भी घटना नहीं हुई थी तुम्हारे पिता ने आत्म हत्या की होगी अब जाओ यहां से तुम तुम जाओ अली समझ गया कि पुलिस से उसे मदद नहीं मिल पाएगी पुलिस मदद करे या ना करे लेकिन मैं अब्बू की हत्या का रास जान कर ही रहूँगा अम्मी मैं आज ही उस जहास से साउदी अरेबिया जाओंगा और देखूंगा कि उस जहास पर क्या होता है मा अगर मैं अब्बू की हत्या का रास नहीं पता लगा पाया तो मैं खुद को कभी माफ नहीं कर पाऊंगा मुझे उस जहास पर जाना ही होगा अली साउदी अरेबिया का टिकेट खरीद कर जहास पर पहुँच जाता है अली के केबिन में एक सर्विस गल नाश्टा पहुचाने आई अली ने देखा कि सर्विस गल के पैर उल्टे हैं लीजी सर आपका ब्रेकफस्ट अगर आपको किसी और चीज़ की जरूरत हो तो बता दीजिए डर के मारे अली की आवाज ही नहीं निकल पा रही थी लड़की जब चली गई तो अली ने पूरे जहास का नक्षा देखा अचानक उसे अपने केबिन के बाहर से किसी आदमी के चिलाने की आवाज आई मुझे जाने दो मुझे माफ कर दो मुझे माफ कर दो मुझे जाने दो अली तुरंद बाहर जाता है वो देखता है कि उसके अब्बु जो घाल हैं उनके माथे और चेहरे पर चोट है किसी से माफी मांग रहे हैं लेकिन सामनी कोई भी नहीं है अब्बू अब्बू आप किसे बात कर रहे हैं आप आप जिन्दा हैं लेकिन अब्दुल अली की सुन ही नहीं रहा था अब्दुल किसी से डर कर सेडियों की तरफ भागता है अली उसके पीछे पीछे जाता है अब्बू मेरी बात सुनिये, मैं, मैं आपका बेटा अली हूँ, मेरी बात सुनिये अब्दू जहास की छट पर तहाँ जाता है और सीधे समुद्र में पूच जाता है रुकिये अब्बू ये सब क्या हो रहा है तबी जहास की छट पर एक लड़की दौरती हुई आती है मेरी मदद करो, वो लोग मुझे जबरदस्ती अपने साथ दे जा रहे है तुम कौन हो, मुझे दूर रहो कहा ना मेरी मदद कर अली अपनी जेब से लाइटर निकालता है और चुडैल के कपड़ों में आग लगा देता है यहां हो रही घटना है जरूर मुझे कुछ बताना चाहती है किसी ऐसे इंसान से बात करनी होगी जो जहास पर हमेशा मौजूद रहता हो अली जहास के कप्तान के केबिन में जाता है और उसे अपने पिता जी अब्दल के बारे में बताता है अच्छा तो अब्दल तुम्हारे पिता थे एक दो बार मैं उनसे मिला था साउदी अरेबिया में एक ग्रूप काम करता है माफ करना करता था जो मुंबई से लड़कियों को उठा कर साउदी अरेबिया ले जाता था और वहाँ उन्हें बेच देता था तुम्हारे पिता उसे ग्रूप में शामिल थे मैं भी उसे ग्रूप में शामिल था हाहाहाहा लेकिन अब सब मारे जा चुके हैं एक बार हम जिन लड़कियों को मुंबई से चुरा कर ला रहे थे उन में से पांच लड़कियों ने समुद्र में कूद कर आत्म हत्या कर ली उन लड़कियों की आत्मा उने इस जहास पर मौजूद एक एक आत्मी को मार डाला इस जहास पर केवल तुम ही जिन्दा इंसान हो लेकिन अब तुम भी नहीं बचोगे अचानक पाच लल्गियों की आत्मा वहां आत्मी है और अली की तरफ बढ़ने लगती है लेकिन अली पहले से ही तयारी करके आया था उसने पूरे जहास के किनारे किनारे मिटी का तेल पहला दिया था वो दर्वाजे से बाहर भागता है और जहास पर जलता हुआ लाइटर फेक कर जहास से समुद्र में फूट जाता है इस तरह अली पूतिया जहास को खत्म करके अपनी घर लोड़ जाता है और पूरी कहानी अपनी अम्मी को सुनाता है ये कहानी मननगड की है मननगड के तीन रास्तों को चुडैल के तीन रास्ते बोला जाता है क्योंकि यहां सूरज ढलते ही चुड़ेल तांडव किया करती थी सूरज ढलने के बाद अगर इस तीन रास्ते पर कोई दिखाई दिया तो चुड़ेल उसे घसीट घसीट कर मार डालती एक बार की बात है दिनकर का पोता सूरज गाउं आया था सूरज सूरज ढलने से पहले घर लोटाना हाँ दादा जी मैं कोई छोटा बच्चा थोड़ी हूँ जो गुम हो जाऊंगा इस गाउं में छोटे बच्चे नहीं बाकी बड़े लोग गुम हो जाते हैं पिछले हफ़ते तेरे रवी चाचा गायब हो गए थे चुड़ैल की तीन रास्ते से चुड़ैल का तीन रास्ता हाँ गाउं के बाहर जो तीन रास्ता है वहाँ एक चुड़ैल रहती है जो सूरज ढलने के बाद वहाँ तांडव कर रही है तांडव लोगों को दोड़ाती है घसीटती है और फिर उनकी लास्त तीन रास्ते पर छोड़ देती है आज तक कोई ऐसा व्यक्ती नहीं है जो तीन रास्ते से जिन्दा लोट कर आया हो बाप रे अब तो उस चुड़ैल का खौफ इतना बढ़ कर गया है कि सूरज धलने के बाद कोई अपने घर से बाहर तक नहीं निकलता तू समझदार है शाम होने से पहले घर लोट आना ठीक है दादा जी मैं लोट आऊंगा सारा दिन सूरज गाओं खुमता रहा वो उस तीन रास्ते पे भी गया जहां उसे अजीब महसुस होने लगा पर सूरज धलने से पहले बागी गाओंवालों की तरह वो भी घर लोट आया अगला एक हफ़ता सूरज ठीक समय पर घर लोट आता था आज सूरज शेहर जाने व भक पाँच बजे सूरज दादा जी के घर से निकला रास्ते में उसका पेर एक गड़े में फस गया उसे पेर बहा निकालने में काफी समय चला गया और तब तक उसकी बस चली गई थी जब सूरज बस टेंड पे पहुँचा तो वहाँ एक लड़की खड़ी थी क्या बस चली गई नहीं अभी तक लगता है बस लेट है फिर ठीक है मैंने तो सोचा था कि मैंने बस मिस कर दी है तुम इस गाउं के नहीं लगते शेहर से आये हो हाँ ये मेरे दादा जी का गाउं है कुछ दिन हुए उनके पास यहां मैं रहने आया हूँ अच्छा है तुमने चुडैल के बारे में नहीं सुना क्या सुना तो है कि सूरज धलते ही वो इस तीन रास्ते में आ जाती है और सभी लुगों को मार देती है और वो भी तरपा तरपा के मारती है उन्हें हाँ मुझे तो चुडैल की पूरी कहानी पता है अच्छा तो बताओ मुझे चुडैल कौन है काफी साल पहले एक लड़की थी राधा राधा गाउं के बाहर काम करने जाया करती थी उसे रोज आते जाते देर हो जाती थी एक दिन कुछ लुटैरों ने अकेली राधा को इस तीन रास्ते पे देख लिया और उसके साथ बहुत बुरा किया राधा ने खुद अपनी जान दे दी और तब से राधा चुडैल बन गई ये सब तो मैं समझ गया लेकिन वो भूले भाले गाउंवालों को क्यों मारती है वो मार रही है ताकि गाउंवाले समझ सके कि इस तीन रास्ते पे कोई अकेला ना आए वो चेताओन ही दे रही है चुडैल चाहती है कि इस तीन रास्ते पे हमेशा लोग रहे ताकि किसी और राधा के साथ ऐसा हाथसा ना हो सके ये सब तुम्हें कैसे पता सूरज के ये पूछते ही उस लड़की की मुस्कान बदल गई वो हसने लगी क्योंकि मैं ही वो चुडैल हूँ सूरज ढल गया था लड़की चुडैल में बदल गई चुडैल को देख सूरज डर गया और गाउं की और भागने लगा चुडैल उसके पीछे पीछे भाग रही थी सूरज भागते भागते अपने दादाची के घर गया और जोर जोर से दर्वाजा खटकटाने लगा अपने पोते के आवाज सुनकर दिनकर ने दर्वाजा खोल दिया सूरज अपने दादाची को बता ही रहा था कि वो चुड़ेल दर्वासे पे आई और सुरज को घसीरते हुए ले जाने लगी राधा छोड़ दो मेरे पोते को मैं तुझसे भीग मांग रहा हूँ तेरे तीन रास्ते में मैं मंदिर बनवाऊंगा और शाम होते ही वहां भजन करता हुआ बैठा रहूंगा जिन्दगी भर ये वादा रहा मेरा पर छोड़ दो उसे पक्का करोगे हाँ मैं वादा करता हूँ चुड़ेल ने सुरज को छोड़ दिया और वहां से चली गई अगले दिन दिनकर अकेला तीन रास्ते पे गया वहां देवी की मूर्ती रखी और जोर जोर से भजन गाने लगा शाम होते ही चुड़ेल आई पर दिनकर को वहां बैठा देखकर मुस्कुरा कर गायब हो गई उस दिन के बाद रोज दिनकर वहां बैठा रहता था धीरे धीरे कई और लोगों ने दिनकर का साथ दिया कुछी समय में उस तीन रास्ते वाले मंदीर में बक्तों की भीड रहने लगी अब वो सुनसान रास्ता एक भीड भड़ वाले इलाके में बदल गया था मंदीर बनने के बाद किसी ने तीन रास्तों वाली चुड़ेल को नहीं देखा इस बात को अब 40 साल बीट गए हैं सुरज बूड़ा हो चुका है पर अभी भी जब वो चुड़ेल के बारे में सोचता है वो देहल जाता है चुड़ेल के तीन रास्ता उसकी जिन्दगी का सबसे खौफनाक हाथसा था मनकापूर नाम का एक गाउं था जो मुर्गी बालन के लिए जाना जाता था गाउं भी रामपाल नाम का एक अंडे बीचने वाला अपनी पतनी और बच्चों के साथ रहता था रामपाल का बहुत बड़ा फाम था वो ट्रक में अंडे भर कर दुकानदारों के पास ली जाता था और उने थोप के भाव में बेचता था लो श्यामदास हजार रुपे हो गए तुम्हारे रामपाल बच्चे कैसे हैं तुम्हारे मैंने सुना है कि तुम अपने बच्चों को कहीं से चुरा कर लाये थे बच्चे मैंने चुराये नहीं थे मुझे मिले थे और तुम्हें मेरे बच्चों से क्या लेना देना पैसे दो मैं लेट हो रहा हूँ रामपाल जब घर पहुँचा तो उसका बेटा अर्जुन रामपाल से बूला पापा आज अंडे कितने रुपए में बिके आज पूरे 5000 के अंडे बिके हैं बेटा पिता जी मेरे लिए इस बार एक मोटर साइकल खरीद कर दे दीजिए पापा अर्जुन को अगर मोटर साइकल दिला रहे हो तो मुझे भी एक स्कूटी दिला दो ना अच्छा ठीक है तुम दोनों को दिलवा दूँगा कल में राकेश के पास जाता हूँ वो मोटर साइकल एजनसी में काम करता है रामपाल अगले दिन जब जंगल के रास्ती राकेश के घर जा रहा था तो रास्ते में उसे कुछ अंडे पड़े हुए मिले अरे ये अंडे रास्ते में कहां से आ गए रामपाल एक अंडा उठाता है लेकिन अंडा च्छूट कर धर्थी पर गिरता है और उट जाता है अंडी सी जहरीला धुआ निकलता है और रामपाल के चारों तरफ फैल जाता है एक प्रेगनेंट चुड़ेल रोती हुए वहां आती है और रामपाल को कोड़े मारने लगती है मुझे छोड़ दो तुम कौन हो मुझे जाने दो नहीं छोड़ूंगी तुझे उदर से राकेश आ रहा था राकेश में देखा कि रामपाल किसी से बाती कर रहा है लेकिन आसपास कोई नहीं है अरे रामपाल भया क्या हुआ अकेले में किस से बात कर रहे हो और इतने घबराए हुए क्यों हो वो वो चुडैल तुम्हें चुडैल नहीं दिख रही क्या कौन सी चुडैल मुझे तो कोई चुडैल नहीं दिख रही राकेश रामपाल को अपनी घर ले जाता है राकेश मैं तुम्हारे घर आ रहा था पता नहीं जब भी इस रास्ते से गुजरता हूँ मुझे कोई आत्मा पकड़ लेती है ऐसी बात है तो मैं एक तांत्रिक को जानता हूँ उसका नंबर ले लो, जरूरत पड़े तो उससे बुला लेना अब बताओ कि किस काम से घर आना हुआ रामपाल राकिश से बात करने के बाद घर लोटाया उस रात वो बहुत चिंतित था क्या हुआ? क्या आज फिर कोई घटना हो गई? हाँ, वो भूत्नी मेरे पीछे पड़ी हुई है पता नहीं वो मुझसे क्या चाहती है उस रात रामपाल और उसकी पत्नी जब सो रहे थे तो अचानक उनके ऊपर अंबे गुद्धे लगे ये क्या हुराय जी? कमरे से भागो! दोनों कमरे से बाहर भागते हैं लेकिन कमरे का दर्वाजा अपने आप बंध हो जाता है कमरे में एक भयानक चुड़ैलाती है तुम कौन हो? क्यों हमारे पीछे पड़ी हो? हमने तुम्हारा क्या भिगाड़ा है? तुमने मेरा सब कुछ छीन लिया सोला साल पहले अचानक अरजुन और पूजा दर्वाजा खोल देते हैं क्या हुआ मा और पिता जी? कमरे में इतने सारे अंड़े किसने फैला दिये और आप लोग इतने डरे हुए क्यों है? कुछ नहीं हुआ बच्चों तुम लोग जाकर सो जाओ अरजुन और पूजा जाकर सो गए लेकिन रामपाल और उसकी पत्नी को पूरी रात नींद नहीं आई जब से बच्चे हमारे घर आएं तब से वो चुड़ेल हमारे पीछे पड़ी हुई है आज वो हमें नुकसान पहुचाना चाहती है कल ऐसा नहों कि वो हमारे बच्चों को नुकसान पहुचाए नहीं वो हमारे बच्चों को नुकसान नहीं पहुचाएगी इतने सालों में कभी भी वो अरजुन और पूजा को दिखाई ही नहीं दी उस चुडैल का अरजुन और पूजा से क्या कनिक्शन है तुम अरजुन और पूजा को घर लेकर आए और तभी से चुडैल हमें परिशान कर रही है तुम अर्जुन और पूजा को चुड़ेल से मत जोड़ो चुड़ेल का हमारे बच्चों से कोई लिना देना नहीं है ये एक संयोग हो सकता है कि जब अर्जुन और पूजा को मैं घर लाया तो चुड़ेल भी पीछे-पीछे हमारे घर में आ गई कि अचानक घर के अंदर से अर्जुन और पूजा की चीखने की आवाज आती है मम्मी पपा बचा और उसकी पत्ती अंदर दौरते हैं जब वे दोनों अर्जुन और पूजा के कमरे में पहुचे तो उन्होंने देखा मां पिता जी एक चुड़यल हमारी कमरे में आई थी उसने हि हमें अंडे में बंद किया है हमें इन अंडों से बाहर निकाली अब हमारा दम घुट रहा है हमें बाहर निकालिए लगता है अब उस तांत्रिक को बुलाना ही पड़ेगा रामपाल तांत्रिक को बुलाता है और अपने घर में हवन करवाता है कौन है तू, सामने आ क्या बिगाड़ा है रामपाल ने तेरा क्यों इसे परिशान कर रही है सोला साल पहले जंगल से इसने मेरे अंडे चुराए थे ये दोनों बच्ची उन्हीं अंडे में से निकले हुए दुनियावालों को ये रामपाल बताता है कि ये बच्ची जंगल में पड़े हुए मिले थे तुम कहना चाहती हो कि दोनों अंडे तुम्हारे थे हाँ वो अंडे मेरे थे हम चुडैल सीधे बच्चों को जन नहीं देते अंडे देते हैं मुझे अपने बच्चे वापस चाहिए तुम्हारे दोनों बच्चे यहाँ सुरक्षित हैं हमने इने बड़ा किया हम इने प्यार करते हैं इने हम से मत छीनो मैं अपनी मा और पिताजी के साथ रहना चाहता हूँ और मैं भी ठीक है बच्चो और तुम दोनों यहां इंसानों के बीच खुश हो तो मैं क्या कर सकती हूँ लेकिन याद रखना कि तुम्हारी एक मा है जो जंगल में रहती है तुम जब भी मिलना चाहो अपने बच्चों से आकर मिल सकती हो मेरे बच्चों को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए वरना मैं तुम्हें सताओंगी ऐसा कहकर चुड़ाय लगाय मुझा दिया ऐसा सुहाना बारिश का मौसम यह लंबी ओवर नाइट टेन की यात्रा बहुत अच्छी तरह से कटने वाली है और यह खुबशूर्ती हीख मेरी आँखों के साव है सच मुच यह यात्रा यादगार होने वाली है मुझे इससे बात करनी है पर शुरूर कैसे करना सुने आप ठीक है आप पहले कहिए ना जी आप सॉरी लेडिस फर्स्ट ओके मैं तो यही पूचने वाली थी कि आप कहा तक जा रहे हैं मैं बदरी स्टेशन पर उतरने वाली हूँ वो सुबह पाँच बजे लगने वाला है सूच रही थी कि अगर मेरी आख लग जाए तो क्या आप मुझे जगा देंगे वाह क्या बात है मैं भी बदरी ही जा रहा हूँ फिर तो ठीक है हाँ शायद आज रात हम दोनों में से किसी को नीद ही नहीं आईगी आप अकेली यात्रा कर रही हूँ हाँ और आप मैं भी हाई मेरा नाम आशुतोश है और आपका और कही आशुतोश आपकी शादी हुई है नहीं क्या मैं इतना परिशान लगता हूँ आपको और आपकी हाँ सौ साल पहले कैसा लगा मेरा मज़ाग टिकेट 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 अरे डरो मत दिविया तीसी है टिकेट देखने आया है लगता है तुमने टिकेट बहुत पहले से बुक करा रखा था हाँ एक अर्सा हो गया है अब तो मतलब सदियों से तरस गई थी कि इस तरह की ट्रेन में सफर करूँ और कोई मुझसे बात ही करे और आपको क्या क्या पसंद है आशुतोश मतलब होबीज हम फुटबॉल खेलता हूँ वैसे मैं पिक्चर भी बहुत देखता हूँ किताबे पढ़ता हूँ कैसी वाली किताबे अब क्या बताऊं मुझे हॉरर की कहानिया पढ़ना बहुत पसंद है वाह फुटो वाली कहानिया अब तो हमारी बहुत अच्छी जमने वाली है मतलब मतलब मुझे भी हॉरर बहुत पसंद है उसके अलावा मैं कुछ नहीं पढ़ती सब लोग बच के रहना बच के रहना ट्रेन में डाइन घुसाई है डाइन? छोड़ो आशुतोष उलड़का शायद पागल होगा ट्रेन में ऐसे पागल लोग घूमते रहते हैं मगर उसने डाइन कहा तुम्हें डर नहीं लगता? उसमें क्या डर ना? मुझे ऐसी चीजों से डर नहीं लगता क्या यही वो डाइन तो नहीं? क्या सोच रहे हुआ शुतोष? इतनी ठंडी में भी तुम्हारा पसीना चूटने लगा? नहीं नहीं कुछ नहीं हमें अब सोना चाहिए बहुत देर हो गई लेकिन अभी तो ग्यारा ही बज़े है नीद आ रही है सुबह जल्दी उठना भी है क्यूं सबना था? आपको भी नहीं आ रही, तीसी सर क्या हुआ, किसी में, किसी में, उस लड़के को मारा तुम यहां हो आशुतोष, तुम ही चीखे थे अभी, क्या हुआ इसी ने, यहीं है वो, इसी सर, इसी ने इस लड़के को मैंने क्या, मैंने क्या तुम ने उस लड़के को मार डाला, और अब तुम मुझे भी मार डालोगी, तुम सब को खा जाओगी ये तुम क्या बाते कर रहे हो, पागल हो गए हो क्या? तो ये देखो जी क्यों रही हो, तुम ही ने इसे मारा है, तुम औरत नहीं, डायन हो नहीं आशुतोष डायन वो नहीं, मैं हूँ नहीं पर क्यों? क्योंकि इसी ट्रेन ने मुझे परसो पहले को चलकर मेरी सिंदगी ले ली थी अब मैं इस ट्रेन में बैठे किसी को भी नहीं चोड़ूँगी नहीं, ऐसा मत करूँ अब तो ये गई क्या वो या वो सच में फिकर मत करो दिव्या सब ठीक हो जाएगा